मार्गशीर्ष महीने की पूर्णिमा को दत्तात्रेय जयंती मनाई जाती है। दत्तात्रेय जयंती को दत्त जयंती भी कहा जाता है। इस दिन भगवान दत्तात्रेय का जन्म हुआ। इन्हें ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का स्वरूप माना गया है। दत्तात्रेय में ईश्वर और गुरु दोनों रूप समाहित है, जिस कारण दत्तात्रेय को श्री गुरु देवदत्त भी कहा गया है। भगवान दत्तात्रेय महर्षि अत्रि और अनुसूया के पुत्र हैं। इसी पौराणिक इतिहास में पवित्र और पतिता देवी अनुसूया व उनके पति अत्रि का नाम प्रमुख तौर पर दर्ज है। भगवान दत्तात्रेय के पिता महर्षि अत्रि सप्तऋषियों में से एक हैं और दत्तात्रेय के दो भाई चंद्रदेव और ऋषि दुर्वासा थे। चंद्रमा को ब्रह्मा और ऋषि दुर्वासा को शिव का रूप माना गया है। आदो ब्रह्मा मध्य विष्णुरंते देवः सदाशिव। मूर्ति त्रय स्वरूपाय दत्तात्रेयाय नमस्तुते। ब्रह्म ज्ञानमयी मुद्रा वस्त्रे चाकाश भूतले प्रज्ञान धन बोधाय दत्तात्रेयाय नमोस्तुते। भावार्थ, जो आदि में ब्रह्मा, मध्य में विष्णु तथा अंत में सदाशिव हैं, उन भगवान दत्तात्रेय को बारंबार नमस्कार। ब्रह्म ज्ञान जिनकी मुद्रा है, आकाश और भूतल जिनके वस्त्र हैं तथा जो साकार प्रज्ञान धन स्वरूप हैं, उन भगवान दत्तात्रेय को बारंबार नमस्कार। दत्तात्रेय जयंती की कथा इस प्रकार से है। एक बार सरस्वती, लक्ष्मी और पार्वती जी को अपने पतिव्रत धर्म पर बेहद घमंड हो गया। नारद जी को जब इस घमंड का पता चला तो वह तीनों देवियों के घमंड को चूर करने के लिए बारी बारी तीनों देवियों के पास पहुंचे और देवी अनुसूया के पतिव्रत धर्म का गुणगान करने लगे और उन्हें बताया कि देवी अनुसूया देव ब्रह्मा, विष्णु, महेश जैसे पुत्र की प्राप्ति के लिए अत्यंत कड़ी तपस्या में लीन हो गई हैं, जिसे सुनकर ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों की अर्धांगिनी सरस्वती, लक्ष्मी और पार्वती जी को जलन होने लगी। नारद जी की बात सुनकर तीनों देवियों ने अनुसूया के पतिव्रत धर्म को भंग करने की जिद ठान ली और उनकी जिद के आगे ब्रह्मा, विष्णु, महेश को हार माननी पड़ी। तीनों देवियों ने अपने पतियों से कहा कि वह पृथ्वीलोक पर जाएं और वहां जाकर देवी अनुसूया की परीक्षा लें। ब्रह्मा, विष्णु और महेश सन्यासी का भेष धरकर अपनी जीवन संगनियों के कहने पर देवी अनुसूया की तपस्या की परीक्षा लेने के लिए पृथ्वीलोक पर चले गए।
सन्यासी के भेष में तीनों अनुसूया के पास पहुंचे और त्रिदेव ने अनुसूया से भिक्षा देने के लिए कहा। अनुसूया के पतिव्रता धर्म की परीक्षा लेने के लिए त्रिदेव ने उनसे कहा कि वह भिक्षा मांगने आए हैं, लेकिन उन्हें भिक्षा सामान्य रूप से नहीं बल्कि अनुसूया की नग्न अवस्था में चाहिए, अर्थात देवी अनुसूया उन्हें तब भिक्षा दे पाएंगी जब वह त्रिदेव के समक्ष नग्न अवस्था में उपस्थित हो। त्रिदेव की ऐसी बात सुनकर अनुसूया पहले तो बहुत अचंभित और हड़बड़ा गई, परंतु फिर थोड़ा संभलकर अपने मंत्रों के जाप करके अभिमंत्रित जल को तीनों सन्यासियों के ऊपर डाल दिया। जल के छींटे पड़ते ही ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों शिशु रूप में बदल गए। त्रिदेव को शिशु रूप में बदलने के पश्चात अनुसूया ने उन्हें दीक्षा के रूप में अपना स्तनपान कराया। जब अनुसूया के पति अत्रि घर वापस आए, अनुसूया ने उन्हें तीनों बालकों का राज बताया, जिस घटनाक्रम को पहले ही महर्षि अत्रि अपनी दिव्य दृष्टि से जान चुके थे। अत्रि ने तीनों बालकों को अपने गले से लगा लिया और अपनी शक्ति से तीनों बालकों को एक ही शिशु में तब्दील कर दिया, जिसके तीन सिर और छह हाथ थे। इस प्रकार त्रिदेव प्रेम तथा वात्सल्य में देवी अनुसूया के पास पलने लगे। धीरे धीरे दिन बीतने लगे और काफी समय व्यतीत हो जाने पर जब ब्रह्मा, विष्णु, महेश घर नहीं लौटे तो तीनों देवियों को चिंता सताने लगी और अपनी भूल का पछतावा हुआ और वह देवी अनुसूया के पास आई। सरस्वती, लक्ष्मी, पार्वती जी ने मां अनुसूया से आग्रह किया कि वह उनके पति वापस कर दें। तीनों देवियों के आग्रह पर देवी अनुसूया और उनके पति ने उनकी बात मान ली और त्रिदेव अपने वास्तविक रूप में आ गए। परंतु देवी अनुसूया ने कहा कि इन तीनों ने मेरा दूध पिया है, इसीलिए इन्हें बाल रूप में रहना ही होगा। अनुसूया और अत्रि से प्रसन्न तथा प्रभावित होने के बाद त्रिदेव ने उन्हें वरदान के तौर पर दत्तात्रेय रूपी पुत्र प्रदान किया, जो इन तीनों देवों का अवतार था। दत्तात्रेय का शरीर तो एक था, परंतु उनके तीन सर और छह भुजाएं थी। विशेष रूप से दत्तात्रेय को भगवान विष्णु का अवतार माना गया है। एक बार राजा यदु ने भगवान दत्तात्रेय से उनके गुरु का नाम पूछा। तब भगवान दत्तात्रेय ने कहा, मां ही मेरा गुरु है, तथापि मैंने 24 व्यक्तियों को गुरु मानकर शिक्षा ग्रहण की है। उन्होंने अपनी 24 गुरुओं के नाम बताए। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, चंद्रमा, सूर्य, कपोत, अजगर, सिंधु, पतंग, भ्रमर, मधुमक्खी, गज, मृग, मीन, पिंगला, कूरर पक्षी, बालक, कुमारी, सर्प, बाण बनाने वाला, मकड़ी और भृंगी कीट। इस प्रकार की अनेक बातें, उपाय तथा व्रत कथाएं जानने के लिए हमारा चैनल Vastushastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।